आज के इस टोपिक में डिस्स करूंगा जेनरल साइनस एलेटेटर कोस्चन वीडियो का पार्टमर 22 में टेलिग्राम से आप लिए जॉइन कर लिए पीडियाप क्यूज के लिए चैनले का नेम सर्च कर ले बहुत ही फूटफूल होगा बिस्वास कीजे और क्यूज अच्छे लेबल कर डाल रहा हूँ अब जॉइन कर लिए टाइम अपले पास ज्यादा नहीं है देखी क्या होता है जुलाई लाश तक पेपर बन के लिए हिंदी इंग्लिस के लिए आप लोग जॉइन कर सकता है इसको जल जल जॉइन कर लिए ज्यादा लेट मत कीजे बोला जारा अलोलग टाइप के स्वेल के लिएन कर लिए जाता है और हाइपर टोनिक स्वेल जाता है पका सिकूर जाता है कौन इस्टेटिमन गलत है या सब सही है इसका अटसर होगा ऑप्शन नबट डियानि कि आल आर करेक्ट सब के सब सही है, सारा सही है, आईसाटोनिक सोलुईजिकि CCP, हाइपोटोनिक सोलुईजिक्राइए पिसके पहले आईडिया होना चाहिए, देखिए सबसे पहले मैं बताता हूँ कि जैसे मैं सॉल्यूट है, Solute है, ध्यान दिजेगा Solute को X सेडिनोट कर रहा हूँ और Solvent को Y से, ध्यान दिजेगा Solute को X सेडिनोट कर रहा हूँ और Solvent को Y से, चलिए दोनों A-S से ही, इसलिए confusion हो जाएगा फिर, Solute A-S है आपका तो Isotonic Solution में क्या होता है कि Isotonic है Isotonic में जो Solute और Solvent का इमाउंट दोनों बराबर होता है क्या होता है, Solute और Solvent का माउंट बराबर होता है, Hypotonic Solution में क्या होता है, कि जो Solute होता है Solute का इमाउंट जो होता है Solvent से कम होता है, Solute का जो इमाउंट होता है, Solute मतलब नमक जैसा चीज जिनि उगर हिजाम पर समझिए हुआ जो एसे पानी में कम मात्रा में तो ऊसे, सुल्यूशन को अप लोग हाइपाटोनिक बोलते हैं उसके बाद जो ऐसे एक हाइपाटोनिक आता है जिसमें आप लोग का जो सॉल्यूट है वह ज्यादा मात्रा में करने का तात्पर है कि जैसे कि आप लोग एक जी पाइनली जो इसमें डेट के जिन्मक डाल दिए उस तरह से सुल्यूशन बनेगा उसको आप लोग हाइपर्टोनिक सॉल्यूशन बोलेगा यानि कि एमाउंट अब जो सॉल्यूशन होता है अलग-अलग सॉल्यूशन में सेल क्या इफेक्ट डालता है सारा देख लीजेगा आई यह तोड़ समझाते हैं कि आकि इस सॉल्यूशन में होता क्या है जैसे एक हाइपर्टोनिक सॉल्यूशन है एक आइसोटोनिक सॉल्यूशन एक हाइपर्टोनिक solute यानि कि X का मात्रा जोसे ज्यादा है X का मात्रा ज्यादा है यानि कि नमक ज्यादा है तो नमक ज्यादा है तो पानी कम है तो सेल में से पानी जो होता है बाहर निकलने लगता है सेल में से जो हैसे water निकलने लगता है बाहर में यानि solution तरब तो उस case में जो सेल जो ऐसे स्रिंग कर जाता है यानि कि सिकुड जाता है और आइसे टोनिक सोलेशन में आपको बताया था कि एक जो ऐसे बराबर होता हुआ में और सेल में water कम रहेगा तो water जो सिदर से move करने लएगा और इसका result क्या होगा कि से स्वेल अप कर जागा यानिंग कि फूल जाएगा पास वीमें आ गया तिया तींतर का solution होता है मैं कभी इससा discuss नहीं किया था सोचा आपको discuss कर दो इंपोर्टेंट चीज है ना, डायरेक्ट भी हाइपर्टोनिक, आइसोटोनिक या हाइपर्टोनिक सोलेशन पूछ सकते हैं, जैसे सीजिल का एक्जाम है, थोड़ा लेवल रहता है, एक्जाम का, मैं तो पहले भी चर्चा कर जो कहा हूँ, All given options are correct, सारा का सारा सही है, क्या होता है, solution, solvent और तो सारा पता होगा आपको, Solute जो होता है न, एक substance होता है, जो पानी ओगर मिल लग भाग घुलता है, यानिकि solvent जो घुल जाए, उसे solute बलता है, Solvent जिसमें कुछ घुलता है, उसको अब लोग solvent बलता है, और solute और solvent मिल गया है, उसके बाद, विलियन यानिकि solution बन गया, question नेक्श राता है, which of the following tubes in plants is responsible for transportation of water and minerals from root to the different parts of body, अब mineral सोगरा है और पानी है तो कहां से आएगा भाई, अब आस्मान से तो उड़के नहीं आएगा पानी, मिनर्स का, water and minerals का transportation करता है, एक जगस दूसरे जगह पर तो याद रख लीजेगा, ओके जाइलम बहुत इपोटेंट है, फ्लोईम भी समय लीजे साथ में, फ्लोईम जो होता है, क्या करता है, फूड का है, एक पार, one parts of body से, another parts of body, plant के body से transport करता है, प्लांट के बारे बात हो रहा है, ठीक है, तो दोनों चीज़ के बारे में याद रखेंग, और बागी कुछ ही देख लेता है, इसमें देख लीजे, थोड़ा सा अगर डिफ्रेंस, अगर जाइलम में थोड़ा सा बात करें, तो वाटर और मिनरल को ट्रांसपोर्ट करता है, अब यहां पर वाटर वाटर होगर हमा समय लेजेगा, बहुत थोड़ा करता है, इसमें में रूप से फूट रखेगा, वाटर इसी को आप लोगीजेगा, जायलम ही जालको करता है, दूसरा वन में फ्लो होता है, क्या होता होता है, जो इसका थीक होता है, जो सेल वाल होता है, इसमें जो सेल वाल देख रहे है, तो देख भी सकते हैं, पतला मोटा होता है, तो देख भी सकते हैं, पतला मोटा अंतर समझ में आ रहा होगा, जो सेल होता है, उसमें एंड वाल नहीं होता है, इसमें सारा का एंड वाल होता है ठीक है जिसे सबकेंड़ वाल है इस सबकांड़ नहीं है सारव चराथ बसे मूब कर रहा है वाटर वगर को आपको ट्रांसपोर्ट वगरा करना है तो यह सारा चीज होता है इसको याद रख लीजिए गाँ चलिए तो इस सारा चीज है तो इसको ध्यान सबकेंगे जाइलम और फ्लोईम एक कोचन यहां से आता है चलिए आगे डिसकस करूंगा ओके फॉर्दर टाइम भी यूर एंसरी जाइलम वीच अफ फ्लोईंग इस और आर और फीमेल सेक्स हर्मोन या हर्मोन तो इमसे बताने कि कौन ज सेक्स हर्मोन के बारें बात करना है बताना है तो आपको अगर अच्छी समझ में आ रहा हो तेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्टेस्ट बच गया estrogen वगरा estrogen तो है ही अब क्या progesterone है जी आई भी है तो estrogen और progesterone दोनों जो है ये दोनों जो है से female sex hormones के अतरगात आता है your correct answer is option number E B and C both are in E so your correct answer is option number E clear estrogen और progesterone या दख लीज़ेगा दोनो female sex hormones आते हैं अगर देखिएगा purity का time में female ने बहुत सारा जो changes होता है वह responsible होता है ये सब hormone testosterone में male hormone होता है जो कि आपको tasty वगरा produce करता है ये पेसे जिए male hormone नहीं है female hormone नहीं है इसको याद रख लीज़ेगा चलिए हार्मन होता बहुत सारा important है प्लांट हो रहे हैं बहुत सारा carbon पाए जाता है जिसे के oxygen जिगरेल नोगर बात किये था जिसमें एक AB होता है इसका फुर्म होता है अपसेसी केसिड प्लांट से पाए जाता है which of the flowing is not caused due to oxidation अब बताना है इसमें oxidation का इसमें से कौन सा कारण नहीं है यानि का oxygen करन के चलते कौन नहीं होता है rustic यानि की जंग लगना recidity यानि विग्रित गंदीता combustion यानि की दहन या फिर thermal decoversion यानि की तापिया गटन कौन जो है से oxygen के चलते नहीं होता है आपको यह बताना है इसका sensor क्या होना चाहिए ध्यार से अगर देखा जाए rustic में क्या होता है rustic में oxygen react करता है oxygen मतलब होता है oxygen का addition या removal of hydrogen आप लोगा idea होगा तो वहाँ पे हो जाता है आपको oxidation rustic में तो oxygen add होता है तभी जाकर rust होड़ लगता है rancidity में भी जो खाना oxygen के connection में आता है या संपर्ख में आता है उसके फॉल सरूप जो है oxidize होके खराब हो जाता है तिसी को आप लोग विक्रिती गरद दिता या rancidity के नाम से जानते है ठीक है खाना rancid हो जाता है मतलब खटा हो जाता है sour हो जाता है combustion होता है आपका दहन हीट निकलेगा तो यहां से मुझे बैस बात यह करना है कि कौनकोन oxidation है ABC सारा के सारा oxidation के अंदर का था डी जो है से thermal decomposition जो decomposition के खेलते हैं नहीं होता है इसको heat वगद देना होता है जैसे decomposition reaction के बारे हम बात कीजेगा तो यहां से thermal decomposition का एक जैसे मैं आपका चर्चा करूँ जैसे calcium carbonate जो की marble का भी है चोकोगर का formula होता है इसको अगर heat दिया जाए तो calcium oxide यहने की कली चूना क्विक लाई में चेंज हो जाएगा प्लस में carbon dioxide gas निकल जाता है जो की global warming gas है तो यह सारा reaction जो आप देख रहा है वो आपका thermal decomposition होता है heat देने पर होता है तो यहां पर कहीं पर oxidation वगरा का कहानी नहीं दिख रहा है आपको ठीक है यहां पर oxygen नहीं देना पड़ रहा है ठीक है यहां पर heat देने पर यहां खुद जो ऐसे टोट जा रहा है यहां पर oxidation concept नहीं है, that is why this was the correct answer, okay, thermal decomposition हो गया, okay, thermal decomposition आता है ना, दो चीज़ यहां से बताता रहाँ, याद रखेगा, एक होता है AGCL, क्या होता है, एक होता है AGCL, अब एक होता है AGRI, यहां पर thermal नहीं, एक होता है, इसमें AGCL है ना, यहां पर होता है AGRI, तिस अब डिक तरह का decomposition reaction होता है, तो AGCL का परियोग अब लग थोरा सा याद रख लिजेगा, यह ना, ब्लेक और वाइट, सोरी, ब्र लेते है, AGCL, AGBR का यूज, आप लोग ब्लेक और वाइट फोटोग्राफी में करते हैं, किसमें, ब्लेक और फोटोग्राफी में, और इस AG, आई का यूज, आप करते हैं, दोनों जो ऐसे question important है, AGBR, सोरी, AGCL नहीं होगा, दुसरा चीज होता है, AGBR है, सिल्वर, ब्रुमाइड इसको बोलता है, यह जो से ब्लेक और फोटोग्राफी में, यूज होता है, तो वहां होता है, होता था, अब जो ऐसे AG, सिल्वर आयोड़ाट, जो है, आटीप लगना, ओके, लोहे में जंगल जब लगता है न, उसको आप लोग रॉष्टिंग बोलता है, अब रॉष्ट का फर्मूला क्या होता है, AP2O3, AP2O3 into XH2, इसको थोड़ा सा याद रख लिजेगा, ठीक है, रेंसिटी वगर होता है, जब खाना oxygen कर संपर्फ में आता है, तो फुट बचा रहा है, जैसे ही पैकेट खोल दीजेगा, कुछी समय के बाद खाना खराब होना सुरू हो जाता है, वैसे उसको खाना नहीं कह सकता है, वो के खाना का रिजगत आता ही नहीं है, टाइम बस है, जो कि बोड़ी के लिए बहुत ज़्यादा नुकसान दे है, जो साल्ट पीटर बोलते है, इंडियन साल्ट पीटर बोलते है डीनो fill को इब्सम साल्ट का फरमुला थी बनेलव चैल कवपार है, जो से से siamdian sulphate होता है उसके बाद आपको देख सकता है हिप्ता है यहां पर है और उसके बाद और क्लॉरोफों का फिर्मूला यहां पर गलत है यानि कि option नुमर्म डी आपका सही हरा होगा ओके ओप्सें नुमेर धी जो ऐसा ही है यह ऐसे न किलूरो फॉर्म का फर्म अप्र मुला ग़नत है क्यों क्लॉरो फॉर्म का प्रमॉला क्ष ल थरी होता है क्या होता है Prince प्रेक्लोरों मेतज स्वार को कि थॉवरों एक क्लॉरों मेतन नाम प्र्रीक्लोरों के हैं कि लोगों को सुंगा के ब्योस कर देने के लिए यूज होता है बागी कुछ कुछ चीज हैने से आपको बता देता हूं जो कि आपके हो सकता है एक्जाम में पूछ दे कार्ष्टिक सोडा न कार्ष्टिक सोड सोडा जो होता है वो नोच को बला जाता है उसके बाद नोसाधर यह को आप लोग isnfi फिटकिरी तो होता है देखिएगा K2SO4 होता है K2SO4 होता है L2SO4 का Helle 3 क्या होता है L2SO4 का Helle 3 और 24H2 इसको देखिएगा آپका ये फिटकिरी का फर्मुला है तो कुछ कुछी यहाँ देखिएगा डैरेक्ड होकर आप से पूछा जा सकता है एलम इसको बला जाता है न अब याद आखिए का फिटकिरी का यूज जो होता है पानी को सुध करने के लिए यूज जैसे आप लोग कुममेला वगर कभी लगता है गंगा ने दीवगर में आप लोग पता है लाहवाद में तो नीज वगरं सुने होंगे कि बहुत सारा फिट प्रोफम का गलत था वीच अब फ्लोइंग मेथर्ड या मेथर्ट इज और आर यूज तो प्रिवेंट को जन इन आ आइरन यानि कि जो आइरन होता है उसमें किसका अप लोग परियों करके उसको जंग लगाने से अप लोग बचा सकते हैं एनोडाइजिंग और कर सकते हैं इसमें जो आप लोग यूज कर सकते हैं और के उसमें याप लोग और युजक कर सकते हैं और कु में क्या होता है कि अपनलों पर कोई होगल ब्यंग होता है न उसको आप अब पूलते हैं गेलिवनिसेशन प्रोसेस में अप लोग किस जो यह से पर्यों करते हैं किस-मेटल का परे सब्सक्राइब जाता है इंसर हो जाएगा 1 and 4 यहाँ पर थोड़ा सा गड़ बढ़ता 1 and 4 होगा इसको याद रखिएगा चलिए यहाँ से थर्मिट प्रोसेस यहाँ पर डिसकस कर देता हूँ थर्मिट प्रोसेस को आप लोग के समय डिसकस कर देता हूँ आप लोग एक reaction देखिएगा iron oxide का तो अगर दरार अगर पड़ जाता है तो इस liquid material का यूज करके आप लोग इसको फिल करते हैं और बाद में hard होने के बाद आपको पता चल जाता है क्या हो जाता है बहर जाता है तो इस thermit reaction का use जो होता है इस thermit reaction है highly एक्सो थर्मिक यानि कि उसमाँ छेपी विक्रिया होता है energy high जो बहुत निकलता है इतना निकलता है कि आरे जोता है liquid हो जाता है और इसका use अपलोग rail के track होगा और पत्री होगा जोड़ने में कर सकते है या बहुत सार मसीनी पार्ट्स होगा जहाँ पर क्रेक लग जाता है वहाँ पर इसको जोड़ने के लिखे जाता है बहुत ही important question है option option number C the correct answer okay one and four होगा anodizing और galvanization question 7 देखता है which disinfectant is recommended to kill coronavirus coronavirus के बारे में तो पता होगा सारा सारा चीज़ तमालूम होगा आज discuss कर देते हैं तो इसे बताए कि किस किटान नासा का परियोग जैसे coronavirus को मारने के लिए किया जा सकता है carbolic acid, phenyl, sodium hypochlorite या फिर paracetamol किसका आप लोग युज़ कर सकते हैं देखिए इसमें आप लोग युज़ कर सकते हैं किसका? sodium hypochlorite के युज़ कर सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ भी है sodium hypochlorite NACLO का युज़ आप लोग कर सकते हैं इसका नाम है sodium hypochlorite coronavirus का जो होता है जो corona का जो DNA होता है उसको ऐसे kill कर देता है तो आप लोग corona virus से बच जाते हैं तो इसको यहाँ दखिएगा coronavirus का नाम देखिएगा आप लोग देखिएगा कोई से तो COVID-19 बलते हैं इसका देखिएगा इसका नाम है SARS इसका वाइरस का नाम है SARS-CoV-2 SARS-CoV-2 नाम है क्योंकि पहले भी एक बड़ आ चुका है SARS देखिए इतना इंपोटेंट यह वर्ड है से आपसे डारेक्ट भी आपसे पूछ सकते हैं कि SARS में एक क्या मतलब है R का क्या मतलब S का क्या मतलब लास्ट वाले इसका ती होता है Saviard Acute Respiratory Syndrome सेवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सेंड्रोम यह होता है आपका SARS का फुल फॉर्म यह जो इसे आपको लंग को अफेट करता है LUNG लंग को अफेट करता है यह दखिएगा इसके लिए आप लोग देखिएगा SARS-CoV-2 वाइरस का नाम होगे इसके लिए एक टेस्ट होता है RT-PCR टेस्ट क्या होता है RT-PCR टेस्ट होता है Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction इसमें आप लोग को करोना वाइरस के लिए पता लगाने के लिए इसको टेस्ट को किया जाकता है जितरह से AIDS में ELISA और टाइफाइड में विडाल टेस्ट किया जाता है Your correct answer is Sodium Hypochloride Carbolic Acid या देखिएगा Phenol आप लोग नाम सुले है C6H5OH उसी का नाम Carbolic Acid है Carbolic Acid आप कार्बोनिक Acid में अंतर है थोड़ा सा confusion नहीं होना चाहिए Carbolic Acid है तो याद रख लिजेगा C6H5OH भी सकते अब ऐसे Carbolic Acid आप लिखना हो ऐसे तो इतना से भी आप structure बना सकते है क्यों IAC वाले ऐसे भी आप लोग आप structure बना सकते है यही तो C6H5OH है है ना चलिए Move करते हैं question number next भी और इसर होगे आपका C formula देख लिजेगा NACL हो जाएगा What is the function of nucleus अब nucleus का क्या function होता है बताइए nucleus वाला वह आपका वह रदर फोट वह नहीं है जो के 1911 में खोजा गया था ओके atom का nucleus नहीं है पर cell के nucleus के बारें बात हो रहा है It controls only cell division सिर्फ cell division के लिए responsible होता है It controls only certain function कुछी चीज को control करता है It controls all the activities of the cell यह जो ऐसे सारा activity को control करता है या it has no specific function कुछ कामी नहीं है इसका गड़ बड़ा है जारा option जिसका सही काम होगा वह से होगा जितना भी activity होता है सारा का सारा जो होता है यह control करता है यानि कि center होता है भाई और center को भी चोता आपको पता होगा 99% अगर atom को बात करें तो वहाँ पे mass होता है तो बहुत सारा जो function होता है जितना भी activity 99.99% जो activities है सब को control करने का काम जो होता है से nucleus का ही होता है जो की cell होता है अब यह से मैं दो चीज़ा आपको discuss करने चाहूंगा एक होता है cell एक होता है आपका nucleus का cell आपका जो atom का cell होता है एक होता है आपका body में जो cell होता है तो यह जो cell है आप लोग देखते है body में cell उसकी तो आपको पता होगा Robert Hook के दोरह इसको खोजा गया था 1665 में और इसका एक nucleus होता है इसका भी एक nucleus होता है जो की obviously कोचन है इसका खोज जो ऐसा आपको किये थे Robert Brown के दोरह किया गया है Robert Brown के दोरह जो ऐसा इसको खोजा गया था इस nucleus को और जो आप लोग देखते है ना 1911 में जो rutherford alpha scattering experiment हुआ था उस समय जो atom का nucleus का खोज हुआ था ओ किये थे आपका rutherford ओके आपको अच्छे से पता होना चाहिए ओके चलिए इंसर इज सी देख लीजे यही सारा आपको seal होता है nucleus होता है उसके अंदर यहाँ पर इस सब देख रहा होगा सारा आपको plasma membrane होगा इस seal membrane को प्लाज्मा मेंब्रेन बलते हैं लाइसोसोम और देख सकते हैं जिसमें को सिका कात मखाते थैले होगा बलते हैं आपको उसके बाद राइबोसोम होता है प्रोटीन का सैंथेस होगा रहा होता है माइटो कॉंट्रिया देख सकते हैं जिसको बीजली घर होगा बलते हैं अब इससे नुकलियर मेंब्रेन है एक नुकलियर मेंब्रेन है एक प्लाज्मा मेंब्रेन दोनों में अंतर है जो नुकलियर को घेर कर रखता है उसको अप लोग नुकलियर मेंब्रेन बलते हैं यह सब्सक्राइब नुक्लियोस के अंदर भी इसका सेंटर पॉंट होता है अब लोग नुक्लियोस लॉस बोलते हैं ठीक है देख लिए चाहिए सेल वगरा है एक ओके चलिए नियान दीजेगा थोड़ा सब्सक्राइब कर लेता है तो आपको बताना है कितना परसेंट पार्ट जो है से फूड एनरजी में कंवर्ट के जाता है कि इसको ध्यान से देखिए ओनली वण परसेंट सीर्फ और सीर्फ एक परसेंट जो है संग जितना भी फॉल होता है उसका एक ही परसेंट पार्ट को जो हैसे energy में फूड नरजी में कंवर्ट किया जाता है जो कि और यह को पता होगा कि इन लोग यह से अल्टिमेटली जाकि गुलुकोजोगर बनाता है ठीक है तो यहाद रखिएगा photosynthesis reaction तो आपको कितनी पर बता चुका था एक पर फिर से बता देता हूँ reaction तो लिया ने हो चली बताता हूँ जैसे कि आपको पता होगा photosynthesis reaction जो होता है carbon dioxide होता है और water के presence में यहाँ पे sunlight or chlorophyll होता है क्या होता है sunlight होता है और chlorophyll के presence में यह reaction होता है जहाँ पर आपको पता होगा glucose C6, H12, O6 बन जाता है और उसके बाद यहाँ से oxygen जो हो जाता है क्या होता है oxygen रिलीज होता है balance वगर कर लिजएगा 6 देज़े सब जगा यहाँ पर balance वगर हो जाता है तो इसको देख लिजएगा यही आपका glucose है इन लोगा food है क्या है glucose food वगरा है इस इन लोगा यही reaction होता है ओके चलिए दो important point है बताता हूँ एक होता है yellow light एक होता है yellow light एक होता है red light जो color में लिख रहा हूँ उस color के light में photosynthesis सबसे ज़्यादा high होता है अगर पुछे कि किस रंग के प्रकास में जो rate of photosynthesis होता है सबसे अधीक होता है तो your answer should be red light red light में जो होता है photosynthesis के रिया बहुती तीवरतास होती है और जो yellow light क्या yellow light होता है उसमें rate of photosynthesis होता है सबसे लो होता है यानि कम होता है इसको याद रखिएगा ठीक है point में next discuss करना चाहता हूँ आपसे पूछते है कि photosynthesis reactions देख लिए photosynthesis क्या होता है कि photosynthesis reaction के during oxygen release होता है वो oxygen कहां से आता है आपके पास बहुत सारा option देखांगा counter set देखा ठीक है water देखा इन्वोमेंट देखा ओके तो यह जो oxygen आता है यह एक important question आपके लिए है सारा चीज को ध्यान से देख लिए जाएगा only 1% जैसे यूज किया जाता है सूरे के प्रकास का okay चलिए और सूरे के प्रकास को trap करने का काम कौन करता है आपको पत्ती में chlorophyll पाया जाता है वही जैसा sunlight को trap करता है question 10 देखते हैं which pigment are deposited in the scelra of the eye and skin during hepatitis इसके आपका जो वाइट यह जाता है तो हेपटाइटिस में आपको के दौरान जो है स्वेट पटल जो हता है कौन सा वर्नक जमा हो जाता है chlorophyll यह तो ऐसी कर जाएगा अदमी में chlorophyll कहां से आ गया बाई इता प्लांट पाया जाता है उसके बाद लिखा हुआ है जैन्तोफिल क्या है जैन्तोफिल है उसके बाद देख लीजे के रिटेनाइड है एक तरह का प्रोटीन होता है आपका बिली रूबिन क्या है बिली दो तरह का पिग जो है से आपके आँखों का जो स्वेट पटल है जनिके स्केल रहा इसमें कटा हो जाता है आईये बताते हैं UP जो होता है जो कि आपका कंछा निवर को करता करता है초 करता है कि करता है vari का यूदि पांच तरह दिकसी डी और E especialज़ कि ऐबне लिवर लाजिस्ट और एपका बोडी का याद रखिएंगा यह सकेलना आप मिली रूबिन होता है एक आपका है रहा है को थो सदाह्य है से हमाउल्सहों मौन कीतला का फोक्स के ऐगल्स का इसमें रहे इसंन स्सप्क्राटended आपका इज चांखा का सदेंगा और दिखता रहा है विडियो कोड़ करने में जो चमगादर है चितिदार चमगादर उसके लिए देखीएगा यूडर्मा मेकुलम जो वाकी जो ऑप्सन यहां फोक्स का वुल्स वूल्स यह बोल सकते हैं यह होता है अगल का देखिए का इसीप्तिराइड होता है और इसके बाद रैट्स होता है तो इस सारा सेंटिफिक नेम देख लीचे का बर्गों तो गरा कहिया थे ना फाइकस बेंदालेसी से वगरा कि सब आपको आइडिया होगा आम का मेग्रिफेर एंडी का वगरा नेश को चनाता है वीच औ को सब्सक्राइब करेंदा आपको बनता है कि यहां पर इसक्राइब कमा बनता करफ कि都比較 देख लीचे यहां पर enabl it होता है तो होता है इसका काम होता है इसका काम चलता है तो यहीं से बनता है आप छोड़ा चर्चा कर देते हैं बागी सारे का अब ए कोच नाम होता है विटमिन डी होता है आपका थाइमिन सी होता है स्कॉर्वी केसी डी होता है कैलसी फरली होता है टोकु फरल और की जो आता है उसका वह तब तब फिलो क्यूनिन तो इस सब थोड़ा कुछ कुछ याद रख लीजेगा और बिटमिन डी एक हार्मोन भी है बोला जाता है कि कौन साइड एक बिटमिन है जो कि हार्मोन है तो आपका एंसर बिटमिन डी होना चाहिए हार्मोन क्या होता है हार्मोन घी का ऐसा एक तरह का मलब बोल सकते है स्रा होता है हार्मोन किसको बलता है एक तरह का ऐसा होने होंगे ठीक है अगर यहां तक आतने जरू लिखेगा अगर वीडियो अच्छा लगता है तो उसके लिए थमस अप जरू दें मिलते हैं नेक्स वीडियो में बंदे भारत